Amber Tiwari और ये रात साढ़े आठ बजे वाली क्लास है जो कि आप सभी को लाइव मिल रही है, जिसमें हम प्रोवाइड करा रहे हैं आप सभी के लिए UPSC EPFO के लिए completely free of cost courses. तो यदि सभी बच्चे लाइव जुड़ चुके हैं और आप सभी के लिए ऑडियो और वीडियो बिल्कुल क्लियर है तो लाइव चैट में मुझे ओके लिखकर नोटिफाई करें सो दैट हम हमारी आज की क्लास जो है वो स्टार्ट कर पाएँ। Very good evening everyone, very good evening. काफ़ी सारे नए बच्चे हैं। Very good evening Saumya, Jyotsna, Ajay, Babli, very good evening everyone. चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों हम हमारी आज की क्लास को। जैसा कि आप सभी को पता है कि आ, हम UPSC EPFO के लिए कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट आपको कोर्सेज प्रोवाइड करा रहे हैं। उस सीरीज़ में हमारी ये जो क्लास चल रही है इसमें हम आपको आईएफएस Indian freedom struggle के लिए एक नई सीरीज़ स्टार्ट करी है जो कि आपकी एमसीक्यू सीरीज़ है। ये आपकी एक एमसीक्यू सीरीज़ है, ठीक है। और इस एमसीक्यू सीरीज़ में हमारा टारगेट क्या है कि आप सभी के लिए 1857 से लेकर 1947 तक ये जो 90 साल का इतिहास है, ठीक है, जिसे हम जानते हैं Indian freedom struggle फेज के नाम से। क्यों? क्योंकि यही वो समय है जब आधुनिक भारत में आ, आ, एक तरह से राष्ट्रीय चेतना के साथ नेशनल आ, क्या बो, आ, हम बोल सकते हैं, है ना, नेशनल इम्पोर्टेंस के लिए, है ना, नेशनल लेवल पर फ्रीडम स्ट्रगल जो है वो स्टार्ट हो गए थे। हम सभी ने देखेंगे बहुत सारे समाज सुधार आंदोलन होंगे, एक गांधीयन फेज़ आएगा, गांधी युग आएगा, ठीक है, और बहुत सारे इवेंट होंगे जिसमें देश का एकीकरण होगा और सभी लोग मिलजुल कर भारत की स्वतंत्रता के लिए जो है काम करेंगे। और यही आपका सिलेबस UPSC EPFO के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी रखता है, ठीक है गाइज। सो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये एक इवेंट है आप सभी के लिए। <clears throat> तो मैं सभी बच्चों से बोलना चाहूँगा कि आप सभी लोग जो हैं इस सीरीज़ को काफ़ी सीरियसली लें, ठीक है। यहाँ पर एमसीक्यू हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, साथ ही हमारा एक प्लेलिस्ट में एक सेक्शन है जो कि हमने पढ़ा हुआ है जिसमें हमने स्पेक्ट्रम को कंप्लीट कराया हुआ है। यहाँ पर 36 के करीब लेक्चर हैं, तो उन सभी लेक्चर्स को एक बार आप लोग विजिट ज़रूर करें। जितने भी नए बच्चे जिन्होंने अभी तक knowledge sky पर आ, उन वीडियोस को नहीं देखा है, आपको पूरी मॉडर्न हिस्ट्री वहाँ पर कंप्लीट कराई गई है। साथ ही आप हमारा वन डबल नाइन का कोर्स भी परचेस करें जिसमें हमने आप सभी के लिए इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉ के वन थाउजेंड क्वेश्चन जो है एनलिस्ट किए हैं आप सभी के लिए, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट करेंगे। बिल्कुल आज की क्लास लाइव है, मैं लाइव हूँ, इट्स लाइव रजन, बिल्कुल नहीं रिकॉर्डेड नहीं है। हेलो हितेश, हेलो प्रतीक। चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों हमारी आज की क्लास को, ठीक है। चलिए एक बार सेशन को लाइक जरूर कर देंगे सभी लोग। तो आज जो हमारी स्थिति है वो ये है कि आईएफएस के हम फर्स्ट फेज़ को डिस्कस करने वाले हैं, Indian freedom struggle के पहले चरण को हम डिस्कस करने वाले हैं। इनिशियली क्या क्या मूवमेंट हुए, क्या क्या मेजर रिफॉर्म्स उन्हें हम डिस्कस करने वाले हैं आज के डेट में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपका कि who was the president of Lucknow session of Indian National Congress, है ना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ में जो अधिवेशन हुआ था, अधिवेशन क्या होता है मैं उन बच्चों को बता दूं जो हिस्ट्री में बिल्कुल नए हैं। क्या होता है कि हर साल इंडियन नेशनल कांग्रेस जो बनी थी हमारी, इंडियन नेशनल कांग्रेस कब बनी थी? 1885 में बनी थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है हमारी 1885 में बनी थी, ठीक है। और इसको बनाने का श्रेय किसे जाता है? इसको बनाने का श्रेय किसे जाता है? सर ह्यूम्स को जाता है, ठीक है ना। तो हर सर ह्यूम्स को इसको बनाने का जो है जाता है श्रेय। तो सेशन क्या होते थे, इनकी जो एनुअल मीट होती थी, वार्षिक जो इनकी एक तरह से मुलाकात होती थी, वार्षिक जो मीटिंग होती थी उसे हम सेशन बोलते थे, ईयरली सेशन, है ना। तो जो 1916 में लखनऊ सेशन बना था उसके प्रेसिडेंट कौन थे? ऑप्शन ए है मोहम्मद अली जिन्नाह, ऑप्शन बी है अंबिका चरण मजूमदार, ऑप्शन सी है मदन मोहन मालवीय, या फिर ऑप्शन नंबर डी है एनी बेसेंट। सभी बच्चे इसका आंसर देंगे यार, एवरीवन हैज़ टू आंसर। और एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दे सभी लोग। बिल्कुल गुड्डू जी बहुत आराम से क्लियर हो जाएगा, आपको पढ़ना पड़ेगा मगर जम लगा के। चलिए, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो आप सही की स्क्रीन पर ये रहा, आंसर बी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, मतलब अंबिका चरण सिंह मजूमदार, अंबिका चरण सिंह मजूमदार जो हैं वो 1916 में हुए लखनऊ अधिवेशन के, लखनऊ सेशन के, नेशनल कांग्रेस का जो लखनऊ सेशन हुआ था 1916 में, उसकी क्या थी, प्रेसिडेंट थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे स्क्रीन पर ये रहा, ऑप्शन नंबर टू कि Neel Darpan which gained great fame for vivid, uh, vividly portraying the obsession, uh, the operation by the indigo planters is written by, है ना। नील दर्पण जिसे इंडिगो प्लांटर्स द्वारा उत्पीड़न के स्पष्ट रूप से चित्रित किया गया था, इसे बहुत ख्याति मिली थी, ये किसने लिखा है? तो बेसिकली आपसे पूछा गया नील दर्पण किसने लिखा है। क्या हुआ था, आप सभी को पता है कि किसानों को नील की खेती के लिए मजबूर किया जा रहा था और उनका एक्सप्लॉयटेशन किया जाता था, बहुत कम दरों पर कच्चा माल खरीदा जाता था, उस पर भी बहुत ज़्यादा उनके ऊपर क्या लगाया जाता था, हैवी टैक्स लगा दिया जाता था, जिससे उनका बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, उत्पीड़न हो रहा था। तो इसके लिए नील दर्पण किसने लिखी थी? माइकल मधुसूदन दत्त ने लिखी थी, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखी थी, दीनबंधु मित्र ने लिखी थी, या फिर प्रेमचंद्र मित्र ने लिखी थी। सभी के पास ट्वेंटी सेकेंड है इसके आंसर देने के लिए, बताएंगे सभी लोग फास्ट। एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दे सभी बच्चे, एवरीवन, वेरी गुड। चलिए काफ़ी सारे बच्चों के आंसर्स आ रहे हैं, इसका सही आंसर हम देख लेते हैं। इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी, है ना। ऑप्शन नंबर बी में क्या था भाई आपका, यदि मैं बात करूं ऑप्शन नंबर बी में था बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। तो याद रखना है कि दीनबंधु, दीनबंधु मित्र ने चलिए यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया। ये किसने लिखा था? दीनबंधु मित्र ने लिखा था। बिल्कुल ऑप्शन बी नहीं होगा, यहाँ पर ऑप्शन सी होगा, मिसप्रिंट हो गया होगा दोस्तों। ऑप्शन सी है इसका सही आंसर, बी नहीं है, इसको डिसरिगार्ड करके चलेंगे। तो दीनबंधु मित्र जो है इन्होंने अठारह सौ अंठावन में इंडिगो फार्मर्स की दयनीय स्थिति को दर्शाने के लिए ये लिखा था। ठीक है, चलिए नील विद्रोह को भी इन्होंने इसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आज की स्क्रीन पर ये रहा। The Congress Khilafat Swaraj Party formation as the, uh, as the aftermath reaction of withdrawal of non-cooperation movement was established by. Now this is very important question, है ना, ये एक बहुत ज़्यादा important question है आप सभी के लिए कि कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी के गठन के बाद असहयोग की वापसी की प्रतिक्रिया के रूप में से स्थापित किया गया था। तो ये किसने किया था? जो कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी थी वो नॉन कोऑपरेशन के विड्रॉवल के एज अ रिएक्शन शुरू की गई थी। तो ये किसके द्वारा शुरू की गई थी? ऑप्शन ए है चितरंजन दास, नरसिंह नरसिंह चिंतामन केलकर और जवाहरलाल नेहरू, इनके द्वारा। ऑप्शन बी है सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ऑप्शन सी है चितरंजन दास, नरसिंह चिंतामन केलकर और मोतीलाल नेहरू के द्वारा, या फिर option number D none of the above. किसके द्वारा इसका फॉर्मेशन किया गया था? किसकी बात कर रहे हैं हम? बात कर रहे हैं हम कांग्रेस खिलाफत की। जल्दी से बताएंगे सभी लोग यार। चलिए काफ़ी सारे बच्चों के आंसर्स आने लगे हैं, सही आंसर डिस्कस करते हैं इसका। एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें यार, फास्ट सभी लोग। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल बहुत सारे बच्चों का ऑप्शन नंबर सी सही था, मतलब चितरंजन दास, नरसिम्हन चिंतामन और मोतीलाल नेहरू। बहुत सारे बच्चों का सी आंसर सही था, बिल्कुल सी वाले बिल्कुल सही है। वेरी गुड वेरी गुड यार, बहुत शानदार पढ़ रहे हो आप लोग दोस्तों। ठीक है, चलिए तो सी इसका सही आंसर है, आप लोग को याद रखना है। तो हुआ क्या था कि उन्नीस सौ बाईस में, उन्नीस सौ बाईस में, नाइनटीन ट्वेंटी टू में चितरंजन दास ने, नरसिंह चिंतामन ने और चिंतामन केलकर ने और मोतीलाल नेहरू महलू ने दास जो कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना की। और ये एक तरह से जो असहयोग आंदोलन उसका विड्रॉल हुआ था उसके विरोध में, उसके अगेंस्ट, उसके रिप्लाई में ये चीज़ करी गई थी। चलिए आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, question number four. Most of the nationalist leader expressed their bewilderment at Gandhi's decision to withdraw the non cooperation movement. अधिकांश राष्ट्रवादी नेताओं ने गांधी के असहयोग आंदोलन को वापस लेने के निर्णय पर अपनी नाराजगी व्यक्त की थी।
<clears throat> ठीक है, आप सभी को बताया कि यहाँ पर एक क्वेश्चन देता हूँ कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस क्यों ले लिया था महात्मा गांधी ने, ऐसा कौन सा इवेंट, कौन सा इंसिडेंट हुआ था जिसकी वजह से उसे वापस ले लिया गया था। फर्स्ट है Jawaharlal Nehru called the withdrawal as nothing short of national calamity. Nothing short of national calamity. Jawaharlal Nehru ने वापसी को राष्ट्रीय आपदा से कम नहीं बताया, तो उन्होंने बोला कि राष्ट्रीय आपदा एक तरह की। वहीं गांधी जी ने क्या कहा, Gandhi ji said I would suffer every human humiliation, every torture, absolute ostracism and death itself to prevent the movement from becoming violent. मतलब उन्होंने बोला कि भाई मैं अहिंस हिंसक होने से अच्छा है मैं ये सारी चीज़ें सह लूँगा, मैं अपमान सह लूँगा, मैं यातना सह लूँगा, निरंकुशता सह लूँगा, लेकिन मैं हिंसक नहीं हो सकता। तो कौन से स्टेटमेंट हैं जो सही हैं? केवल वन, केवल टू, दोनों सही, या फिर ऑप्शन नंबर डी दोनों ही गलत हैं। बताना है आपको, जल्दी से बताएंगे सभी लोग यार। ओके वेरी गुड, काफ़ी सारे बच्चों के आंसर आ रहे हैं, सभी लोग आंसर देंगे जल्दी से। चौरी चौरा की वजह से, वेरी गुड यार, very good Jitin, very good Hitesh, बिल्कुल सही। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, मतलब केवल स्टेटमेंट टू सही है, है ना। तो गांधी जी ने बेसिकली सिर्फ और सिर्फ हिंसक होने की वजह से, मतलब चौरी चौरा की जो घटना हुई थी, हिंसक घटना, उससे आहत होकर उन्होंने बंद कर दिया था और उन्होंने वापस ले लिया था और उन्होंने बोला था कि मैं हिंसा स्वीकार नहीं करूँगा, चाहे यातना, अपमान, ये सभी चीज़ें स्वीकार कर सकता हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The adoption by Congress of non-cooperation movement initiated earlier by the Khilafat Committee gave it a new energy. Consider the following statement that show the intensity of the upsurge. है ना, अपसर्ज की इंटेंसिटी कौन सा स्टेटमेंट बताता है? ठीक है, चलिए, जो खिलाफत, कांग्रेस और खिलाफत का जो एक समूह बन गया था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के विड्रॉल के बाद से, तो उसके अपसर्ज के बारे में यहाँ पर बात करेगी। ये उसके फेवर में कुछ तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला दिया है foreign product were boycotted and the British imports fell by half the initial amount, है ना। इसकी वजह से क्या हुआ था भाई, इस पूरे मूवमेंट की वजह से क्या हुआ था कि जो फॉरेन प्रोडक्ट है उनको बायकॉट कर दिया गया था, ठीक है, और जो इम्पोर्ट था ब्रिटिश चीज़ों का भारत में आयात जो था वो आधे से कम हो गया था। दूसरा है Tilak Swaraj fund was over subscribed and hundred crore rupees was collected to support non cooperation. और स्वराज फंड करके जो फंड बनाया गया था वो लगभग 100 करोड़ रुपए इकट्ठे करने में सफल रहा था। और तीसरा है Congress volunteer corps emerged as the parallel police, और कांग्रेस वॉलेंटियर कॉप जो थे वो एक पुलिस की तरह उभर कर सामने आए। अब आपको बताना है कि कौन सा जो है इसके फेवर में बात करता है। Option A says only one, B says only three, C says one and three and D says all of the above. कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही होगा, सभी लोग बताएंगे यार। एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें सभी लोग, सभी लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चलिए सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है वो knowledge sky के इन फ्री वीडियो से बेनिफिट ले सकें और अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट कर सकें। साथ ही मैं सभी बच्चों से एक बार ज़रूर बोलूँगा जिन्होंने अब तक वन डबल नाइन का कोर्स परचेस नहीं किया है वो ज़रूर परचेस करें। उसमें जो वन थाउजेंड एम सी क्यूज़ हमने आपको प्रोवाइड कराए हैं और बाकी सारे सब्जेक्ट के लिए भी हम आपको एम सी क्यूज़ वहाँ पर प्रोवाइड करा रहे हैं। साथ ही यहाँ पर आपको पाँच फुल लेंथ टेस्ट भी प्रोवाइड कराए जाएंगे और एक वीडियो सीरीज़ भी इसमें डाली जा रही है जिसमें आपको Indian freedom struggle बहुत डिटेल में कंप्लीट कराया जाने वाला है, बहुत शानदार तरीके से। तो ये एक पैकेज है और इसको और अच्छा टाइम के साथ किया जाता रहेगा आपके एग्ज़ाम तक। तो जिन्होंने ख़रीद लिया उन्हें तो बेनिफिट मिलने ही वाले, मतलब ऐसा ना पैनिक ना हो बच्चे की सर हमने तो ख़रीद लिया और आप नई चीज़ें ऐड कर रहे हैं तो परेशान ना हो। जिन्होंने भी ये कोर्स परचेस कर लिया है ऑलरेडी उन सभी के कोर्स में ये सारी चीज़ें उन्हें मिलेंगी, है ना। जैसे आपने परचेस किया है तो आप जब भी जो भी इसमें ऐड होता जाएगा वो ऑटोमेटिकली आपकी ऐप पर अवेलेबल होता है, को नहीं होना है, ठीक है। बाकी जिन्होंने इसे परचेस नहीं किया वो सभी लोग इसे परचेस दोस्तों। I am verify now, only one लग रहा है। चलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं इसके सही आंसर को। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों, चलिए हम करते हैं कि सही आंसर क्या होगा इसका, ठीक है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर खिलाफत आंदोलन की बात करी गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर पहली चीज़ तो ये था क्लियर शिवांगी नहीं कि आप एप्लीकेशन से परचेस कर सकते हैं बच्चे, चौधरी जी आप भी ले सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आप सभी लोग जो है वो knowledge sky एप्लीकेशन से परचेस कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये हिंदी में लिखा हुआ क्वेश्चन, इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है। ऑप्शन नंबर सी में आप था वन एंड थ्री ओनली, ठीक है। वन एंड थ्री जो था ऑप्शन नंबर सी में था। ये क्वेश्चन इंग्लिश में है दोस्तों, यहाँ पर ये क्वेश्चन वही क्वेश्चन हिंदी में है, ठीक है। और इसका सही आंसर जो है वो वन एंड थ्री है, जैसा मैंने आपको बताया कि भाई इसमें क्या हुआ था। पहली चीज़ तो ये था कि भाई जो कांग्रेस ब्रिटिश ऑब्जेक्ट्स का इम्पोर्ट्स था वो कम हो गया था और बायकॉट कर दिया गया था विदेशी वस्तुओं को असहयोग आंदोलन में। इसके अलावा जब कई सारे लोग जो है वो डोनेट करते हैं, कई रूप बन गई थी, ठीक है, जो कांग्रेस वॉलेंटियर्स के रूप में थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ ना। It is again an important question. Many local strugglers emerged during the non-government which gave definition to the spirit of Define at the regional level of the national struggle. First है, यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर एक क्वेश्चन है, उसके बाद स्टेटमेंट है। Now you you have three options, है ना। ये इंग्लिश में, हिंदी में भी क्वेश्चन अभी मैं रीड कर दूंगा, don't worry. Sikh agitation for the removal of Mahant in Punjab. Sikh agitation जो था वो महाराष्ट्र से, सॉरी, महंत को पंजाब से हटाने के लिए था। एका मूवमेंट जो था वो due to due to operation of the Kedars who were ठेकेदार्स who were entrusted to collect high rent, जो हाई रेंट को कलेक्ट कर रहे थे, हाई ज़मींदारों जो ठेकेदार जो थे वो ज़मींदारों से ज़्यादा पैसे जो ज़मीन का जो ज़्यादा पैसा है वो ले रहे थे। और Awadh Kisan movement due to the ex due to the exorbitant rents, illegal levies and renewal fees that had जो क्षेत्रीय अथवा अवज्ञा की भावना, जो क्षेत्रीय अथवा अवज्ञा की भावना की परिभाषा थी। असहयोग आंदोलन जो कि एक नेशनल लेवल का मूवमेंट था, उसमें रीजनल मूवमेंट जो थे वो एक तरह से उसकी अवज्ञा कर रहे थे। तो उसमें कौन कौन से इवेंट हुए थे ऐसे? सिख आंदोलन था जो पंजाब में महंतों को हटाने के लिए था, एक आंदोलन जो था जो अखाड़ों के उत्प्रेरण की वजह से, और अवध किसान आंदोलन जो था वो अवैध रूप से खेत, अवैध रूप से जो है शुल्क वसूलने के ऊपर था। तो कौन से स्टेटमेंट सही है? केवल एक, के सी सेज दो और तीन only, and D says all of the above. कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इसमें सही? हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में एक क्वेश्चन है आपका, जल्दी से पढ़ो और इसका आंसर दें सभी लोग। रिफ्रेश करें सर, और एक सेकंड भाई, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड यदि गाइस मे बी अब आपकी जो है बफरिंग की प्रॉब्लम सॉल्व होगी बिल्कुल। ओके ओके ओके, बफरिंग की प्रॉब्लम बच्चों को क्लियर दिख रही है, ठीक है। हमने नेटवर्क इश्यूज को क्लियर करने की कोशिश की है, ऑल्दो इस एंड पर सभी चीज़ें सही हैं, फिर भी हमने दूसरे नेटवर्क को कनेक्ट किया है। Now let let me know कि क्या अब बफरिंग की इशू सॉल्व हो गया है? नहीं, सो मैं वीडियो इज़ रनिंग, कोई बात नहीं। क्या आप सभी लोगों को प्रॉपर क्लियर है अभी भी? ओके, मुझे बताइए क्या आप सभी को क्लियर है? मैं थोड़ी देर के लिए रुक गया हूँ। क्या आप वीडियो सभी बच्चों को क्लियर है? बताएं मुझे जल्दी से फास्ट।
बताइएगा। तो यहाँ पर क्या था क्वेश्चन सिक्स ये बोला था कि भाई जब नॉन कॉपरेशन के दौरान बहुत सारे लोकल स्ट्रगल्स भी सामने आए थे, है ना, क्षेत्रीय संघर्ष भी सामने आए थे जो कि एक तरह से अवज्ञा कर रहे थे, डिसओबीडियंस कर रहे थे इस लॉ का। तो यहाँ पर तीन इवेंट के बारे में बात करी गई है और आपको ये बताना है कि क्या इन तीनों इवेंट में से कौन कौन से इवेंट जो थे वो इसके दौरान हुए थे। एक एगिटेशन की बात हो रही है, एका मूवमेंट की बात हो रही है और अवध किसान मूवमेंट की बात हो रही है। तो इनमें से कौन कौन से इवेंट थे जो अकर हुए थे? ओके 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 प्रिया, एक बार हाई रेजोल्यूशन पर देखिए बच्चे, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो यहाँ option number D, all of the above, सभी के सभी सही है। ठीक है, यहाँ पर सिख आंदोलन हुआ था पंजाब में महंतों को हटाने के लिए, एक आंदोलन हुआ था अखाड़ों के उत्पीड़न के कारण जिन्हें उच्च किराए लेने के लिए सौंपा गया था, और डी था। अब अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर ये रहा बच्चों, एक बार जल्दी से देखें। चलिए फास्ट है एवरीवन, सही है, जिनका भी डी था बिल्कुल सही, वेरी गुड यार। सेवेंथ क्वेश्चन पर चलते हैं हम। The first president of Indian National Congress was, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले प्रेसिडेंट कौन थे यार? हलवा क्वेश्चन है मेरे हिसाब से तो, है ना, जल्दी से सभी लोग इसे सॉल्व कर दें। दादा भाई नेहरू जी थे, एस एन बनर्जी थे, उमेश चंद्र बनर्जी थे, या फिर ए ओ ह्यूम थे? कौन थे जो इसके पहले प्रेसिडेंट थे? देखिए ए ओ ह्यूम ने तो इसकी स्थापना की थी, हम सभी को पता है सर, ए ओ ह्यूम के द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी। बिल्कुल हलवा क्वेश्चन है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, क्योंकि हिस्ट्री पढ़ने वालों के लिए एक तरह से ये मौलिक कर्तव्य है कि इस क्वेश्चन का आंसर तो आपको पता हो यदि आप एस्पिरेंट हैं। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है, है ना, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने इसको जो है बनाया। डब्ल्यू बनर्जी बिल्कुल सही है, यहाँ पर उमेश लिख गया था तो व्योमेश चंद्र बनर्जी है ये। ठीक है, इसको क्लियर कर लेंगे हम सभी लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तब। अगला क्वेश्चन आप सही की स्क्रीन पर ये रहा। Bhagat Singh and B K Dutt threw a bomb in the Central Legislative Assembly on 8th April 1929 as the protest to which of the following will act, है ना। तो ये क्वेश्चन का मतलब ये है कि भगत सिंह ने और वी के दत्त ने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा में एक बम फेंका था। वो किस अधिनियम या विधेयक के विरोध में फेंका गया था? रॉलेट एक्ट के विरोध में फेंका गया था, पब्लिक सेफ्टी बिल के एक्ट अगेंस्ट फेंका गया था, वुड्स बिल के विरोध में फेंका गया था, या फिर नन ऑफ द अबव। किस बिल का विरोध करने के लिए उन्होंने बम फेंका था? Public safety bill. Prateek Vajpayee ji, Deepali Tiwari ji, very good, Taruna very good, very good, Subhagya Chaudhary ji very good, very good यार, वेरी गुड राजन, वेरी गुड। चलिए बिल्कुल सही है, सभी का सही है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। ठीक है, पब्लिक सेफ्टी बिल का विरोध करने के लिए बम फेंका गया था, mainly to stop the communist movement in India by the cutting it off from British and foreign communist organization. तो बेसिकली ये इसका लक्ष्य था।
अगले क्वेश्चन तो अब हम the fundamental rights resolution at the Karachi session 1930। Now this is very important question, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने कराची अधिवेशन जो कि 1931 में हुआ था मौलिक अधिकारों के प्रस्ताव को रखा था, है ना। और यहीं से आपके संविधान में मौलिक अधिकारों की चर्चा शुरू हो गई थी कि भारतीय नागरिकों को भी मौलिक अधिकार या फिर फंडामेंटल राइट्स मिलने चाहिए, ठीक है। So it is very important. तो किसने ये बात रखी थी? जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी, आचार्य नरेंद्र देव ने रखी थी, सुभाष चंद्र बोस ने रखी थी, या फिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने रखी थी। किसने रखी थी जल्दी से मुझे बताएंगे। जवाहरलाल नेहरू, ओके, सुभाष चंद्र बोस, मिक्स वेज तरीके आंसर आ रहे हैं यहाँ पर। इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है option number A, option number A, option number A की यदि हम बात करें तो जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, याद रखना है। तो देखिए फंडामेंटल राइट्स की सबसे पहले बात कहाँ पर करी गई थी, पहली चीज़ तो यहीं से रट लीजिए कि 1931 में जो आपका कराची अधिवेशन हुआ था, कराची अधिवेशन में पहली बार बात करी गई थी फंडामेंटल राइट्स की, मौलिक अधिकारों की, और ये बात करी थी जल-, जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। और कराची सत्र की अध्यक्षता जो किसने की थी वो सरदार पटेल ने की थी। सरदार पटेल ने जो है इसकी अध्यक्षता की थी, क्लियर। चलिए, और नेहरू ने यहाँ पर बात करी थी कि आपको भारतीयों के अधिकारों के लिए फंडामेंटल राइट्स होने चाहिए। आज का आखिरी क्वेश्चन पर पहुंचते हैं, question number 10, which, which of the following Indian activist, thinker and social reformer was formally known as, uh, Lokhitwadi, है ना, लोकहितवादी, क्लियर। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय कार्यकर्ता, विचारक और समाज सुधारक लोकहितवादी के रूप में प्रसिद्ध था? महादेव गोविंद रानाडे, ज्योतिबा फुले, गोपाल हरि देशमुख या फिर अक्षय कुमार दत्त। कौन जो थे वो लोकहितवादी के रूप में जाने जाते थे? ओके ओके, सभी के पास मौका है यार इस क्वेश्चन का आंसर। आखिरी क्वेश्चन है, मुझे सभी के आंसर चाहिए, सभी के आंसर चाहिए तभी मैं आगे दूंगा आप, है ना, इसका आंसर बताने के लिए आपको जल्दी से। B B B C C, okay, चलिए काफ़ी सारे बच्चों के आंसर्स आ गए हैं, तो इसका हम सही आंसर डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है। यदि मैं बात करूं ऑप्शन नंबर सी में क्या था आपके, गोपाल हरि देशमुख जी थे, ठीक है ना। तो याद रखना है कि गोपाल हरि देशमुख, ठीक है, Gopal Hari Deshmukh was the Indian activist, thinker, social reformer and writer from Maharashtra. तो ये कहाँ से आते थे? महाराष्ट्र से आते थे। ये एक एक्टिविस्ट थे, थिंकर थे, सोशल रिफॉर्मर थे और राइटर थे। His original surname was His original surname was Sidhai because of वतन, है ना, because of वतन, right of tax collection that the family had received. The family was later called Deshmukh. Deshmukh is the, uh, खैर ये इतनी पंचायत आपको याद नहीं रखनी, बस आपको बेसिकली नाम याद रखना है गोपाल हरि देशमुख का, ठीक है दोस्तों। थैंक यू सो मच। यहाँ पर हमारी आज की क्लास ख़त्म होती है, ठीक है। आई होप आप सभी लोग इस सीरीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे। इस सीरीज़ में हम 10-10 क्वेश्चन करके आपको, अ, करीब 100 क्वेश्चन कराने वाले हैं Indian freedom struggle के, जो कि इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन होंगे। मेरी टारगेट होगा कि मैं कम से कम, अ, इसको बढ़ाकर 200 तक करूं, है ना। और, अ, सभी लोग इस पर इस, ट्यून रहें। और सभी बच्चों से एक बार ज़रूर बोलूँगा कि आप मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया का हमने जो वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें हमने स्पेक्ट्रम के थ्रू आपको पूरी कंप्लीट कराई हुई है मॉडर्न हिस्ट्री, जो कि 36 लेक्चर में कंप्लीट करा दी गई है, उसे एक बार ज़रूर सभी लोग विजिट करें। It gonna be very helpful for you all. So thank you guys, thank you very much. और सभी बच्चों से बोलूँगा कि आप वन डबल नाइन वाला Knowledge sky का कोड ज़रूर परचेस करें, very very beneficial for you all. So thank you guys, thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। न्यू स्ट्रैटेजी हम बिल्कुल ज़रूर डिस्कस करेंगे और इसकी पीडीएफ आपको, अ, टेलीग्राम चैनल पर और Knowledge sky के ऑफिशियल ऐप पर मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो थैंक यू एवरीवन। बिल्कुल बिल्कुल 20 क्वेश्चन हम लाने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट क्लास से। हितेश जी, गुड आइडिया।